आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel the concept a path for success में। आज हम इस video lecture में डिस्कस करेंगे Himachal Pradesh state cooperative bank के आने वाले Junior Clerk के एग्जाम के Top 25 MCQs, जो कि हिमाचल प्रदेश जीके के बारे में आपको जानकारी देगा। ये video lecture नंबर 4 है, चलिए इसको देखते हैं। पहला प्रश्न है आपके पास, हिमाचल प्रदेश में कुल एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन कितने हैं, यानी प्रशासनिक मंडल? ए ऑप्शन 3, बी ऑप्शन 5, सी ऑप्शन 12, डी ऑप्शन 15। सही आंसर है 3 एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन है हिमाचल प्रदेश में। A is the correct answer. दूसरा प्रश्न है आपके पास, इनमें से हिमाचल प्रदेश के किस जिले में कौन सा जिला है जो कि कांगड़ा एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन के अंतर्गत नहीं आता है? A option Kangra, B option Hamirpur, C option Una, D option Chamba. तो कांगड़ा एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन के अंतर्गत जो जिला नहीं आता है वो है हमीरपुर। हमीरपुर जिला आता है मंडी एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन के अंतर्गत। B is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, किन्नौर जिले का जिला मुख्यालय इनमें से किस स्थान पर स्थित है? A option Kinnaur, B option Kalpa, C option Samdoh, D option Reckong Peo. सही आंसर है Reckong Peo. D is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, पुलिस ट्रेनिंग सेंटर जो हिमाचल प्रदेश पुलिस का है वो इनमें से किस स्थान पे स्थित है? A option Shimla, B option Mandi, C option Nurpur, D option Droh. तो पुलिस ट्रेनिंग सेंटर मिलेगा आपको ड्रो नियर पालमपुर, जो कि है डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। इस पुलिस ट्रेनिंग सेंटर की स्थापना की गई है 1995 में। D is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, Himachal Pradesh institute of public administration यानी हिप्पा इनमें से किस स्थान पर स्थित है? A option Summer Hill Shimla, B option Tapovan Kangra, C option Palampur Kangra, D option Fairlawn Shimla. तो Himachal Pradesh institution of public administration ये मिलेगा आपको कहाँ पे? फेयरलॉन्स शिमला में। D is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, हिमाचल प्रदेश से कुल पार्लियामेंट की कितनी सीटें हैं? ए ऑप्शन 3, बी ऑप्शन 4, सी ऑप्शन 7, डी ऑप्शन 12। तो कुल पार्लियामेंट सीट्स हैं हिमाचल प्रदेश से 7। C is the correct answer. इन 7 में से लोकसभा की हैं 4 और राज्यसभा की है 3 सीटें।
अगला प्रश्न है आपके पास, किस वर्ष बीएसपी यानी बहुजन समाज पार्टी ने हिमाचल विधानसभा की एक सीट पे जीत हासिल की थी? A option 2002, B option 2007, C option 2012, D option 1985। सही आंसर है 2007 में कांगड़ा कॉन्स्टिट्यूएंसी से बीएसपी ने एक सीट जीती थी। B is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, 2022 के विधानसभा इलेक्शन में जो कांग्रेस पार्टी की सरकार बनी उसने कितनी सीटें जीती? A option 40, B option 42, C option 44, D option 45। सही आंसर है 40 सीटें जीती थी कांग्रेस सरकार ने। टोटल 68 विधानसभा सीट है हिमाचल की, जिनमें से आईएनसी ने 40 जीती थी, बीजेपी ने उन इलेक्शन में 25 और जो 3 सीटें थी वो थी इंडिपेंडेंट। अगला प्रश्न है आपके पास, हिमाचल प्रदेश विधानसभा के पहले स्पीकर कौन थे? A option doctor Y S Parmar, B option Ramlal Thakur, C option Krishna Chandra, D option Jaiwant Ram. सही आंसर है पहली विधानसभा के पहले स्पीकर रहे हैं Jaiwant Ram. D is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, हिमाचल प्रदेश विधानसभा की अधिकतम सीटें किस जिला से हैं? A option Mandi, B option Kangra, C option Shimla, D option Kullu. तो सबसे ज़्यादा सीटें हिमाचल प्रदेश विधानसभा की मिलेंगी आपको कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट से। यहाँ पे है 15 सीटें, मंडी पे है 10 सीटें, शिमला पे है 8 और कुल्लू में है 4 सीटें। अगला प्रश्न है आपके पास, हिमाचल प्रदेश विधानसभा की पहली महिला स्पीकर कौन थी? A option Asha Kumari, B option Vidya Stokes, C option Sarveen Chaudhary, D option इनमें से कोई भी नहीं। सही आंसर है Vidya Stokes. B is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, डॉक्टर वाई एस परमार यानी डॉक्टर यशवंत सिंह परमार हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कितनी बार बने? ए ऑप्शन 2 बार, बी ऑप्शन 4 बार, सी ऑप्शन 6 बार, डी ऑप्शन 8 बार। सही आंसर है 4 बार। B is the correct answer. एक तो 1952 में बने, उसके बाद 1963 में, फिर 1967 में और फिर 1971 में। अगला प्रश्न है आपके पास, हिमाचल प्रदेश के वो कौन से मुख्यमंत्री थे जिन्होंने एक नीति लागू की no work no pay? A option Shanta Kumar, B option doctor Y S Parmar, C option Jairam Thakur, D option Ramlal Thakur. सही आंसर है इस नीति को लागू किया था शांता कुमार जी ने। A is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, हिमाचल प्रदेश के पहले उप मुख्यमंत्री कौन बने? A option Ramlal Thakur, B option Jairam Thakur, C option Virbhadra Singh, D option Mukesh Agnihotri. सही आंसर है Mukesh Agnihotri. D is the correct answer.
अगला प्रश्न है आपके पास, 2022 के विधानसभा इलेक्शन में कितनी महिलाएं इलेक्टेड होके आई हैं? ए ऑप्शन एक, बी ऑप्शन दो, सी ऑप्शन तीन, डी ऑप्शन कोई भी नहीं। तो 2022 के विधानसभा इलेक्शन में हिमाचल प्रदेश से सिर्फ एक ही महिला इलेक्टेड हुई हैं। A is the correct answer और उनका नाम है रीना कश्यप और ये बिलोंग करती है पच्छाद कॉन्स्टिट्यूएंसी से, जो कि है सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में। अगला प्रश्न है आपके पास, हिमाचल प्रदेश का पहला हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट कौन सा है? A option Giri hydroelectric project, B option Shanan hydroelectric project, C option Nathpa Jhakri hydroelectric project, D option Parvati hydroelectric project. सही आंसर है Shanan hydroelectric project. B is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, कोल डैम हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है हिमाचल प्रदेश की किस नदी पे स्थित है? A option Ravi, B option Chenab, C option Beas, D option Sutlej. सही आंसर है सतलुज रिवर। ये कोल डैम हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट मिलेगा आपको बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में। इसकी कैपेसिटी है 800 मेगावाट और इस हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट की ऑपरेटिंग एजेंसी का नाम है एनटीपीसी और इस हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट को सेटअप किया गया है with the help of Russia. अगला प्रश्न है आपके पास, धौलासीद हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो हमीरपुर में है उसकी ऑपरेटिंग एजेंसी कौन सी है? A option NHPC, B option HPSEBL, C option SJVNL, D option BBMB. सही आंसर है एसजेवीएनएल, सतलुज जन विद्युत जल विद्युत निगम limited. C is the correct answer. इस हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट की कैपेसिटी है 66 मेगावाट और ये आपको मिलेगा ब्यास नदी के ऊपर और लोकेटेड है ये डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में। अगला प्रश्न है आपके पास, Himachal Pradesh board of school education की स्थापना किस वर्ष की गई? A option 1969, B option 1970, C option 1971, D option 1972। सही आंसर है 1969। और ये बोर्ड आपको कहाँ पे मिलेगा? दाड़ी नियर धर्मशाला डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। अगला प्रश्न है आपके पास, Himachal Pradesh state biodiversity board की स्थापना किस वर्ष की गई? ए ऑप्शन 2002, बी ऑप्शन 2003, सी ऑप्शन 2004, डी ऑप्शन 2005। सही आंसर है 2005 में। और ये बायोडाइवर्सिटी बोर्ड का हेडक्वार्टर आपको कहाँ पे मिलेगा? ये मिलेगा शिमला में और इसके चेयरमैन होते हैं जो भी हिमाचल प्रदेश सरकार के चीफ सेक्रेटरी हैं वो।
अगला प्रश्न है आपके पास, डॉक्टर यशवंत सिंह परमार यूनिवर्सिटी जो है हॉर्टिकल्चर एंड फॉरेस्ट्री की, इसकी स्थापना किस वर्ष की गई? A option 1978, B option 1980, C option 1983, D option 1985। सही आंसर है 1985। और ये यूनिवर्सिटी आपको मिलेगी कहाँ? नौनी, डिस्ट्रिक्ट सोलन में। अगला प्रश्न है आपके पास, हिमाचल का एकमात्र सैनिक स्कूल जो है उसकी स्थापना किस वर्ष की गई? A option 1977, B option 1978, C option 1979, D option 1980। सही आंसर है 1978। B is the correct answer. और ये एकमात्र सैनिक स्कूल आपको कहाँ पे मिलेगा? सुजानपुर टिहरा, डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर। अगला प्रश्न है आपके पास, महत्वपूर्ण किताब कुलुत देश की कहानी, इसके लेखक कौन थे? A option Rahul Sankrityayan, B option M S Randhawa, D option Devraj Sharma, D option Lalchand Prarthi. सही आंसर है कुलुत देश की कहानी जो किताब है इसके लेखक हैं Lalchand Prarthi. D is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, कंट्री लाइफ जो किताब है इसके लेखक कौन है? A option Nora Richards, B option APF Harcourt, C option Jagmohan Balokhra, D option Shanta Kumar. तो कंट्री लाइफ के लेखक हैं Nora Richards. A is the correct answer. अंतिम प्रश्न है आपके सामने, धरती है बलिदान की, इस किताब के लेखक कौन हैं? A option Nora Richards, B option APF Harcourt, C option Nicholas Roerich, D option Shanta Kumar. सही आंसर है Shanta Kumar ji. D is the correct answer. तो इस तरह से लेक्चर नंबर 4 में हमने डिस्कस किया Top 25 MCQs जो कि आपके आगामी स्टेट कोऑपरेटिव बैंक के Junior Clerk Exam के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो लेक्चर को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और आपके अपने यूट्यूब चैनल theconcept को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।